एक टीवी न्यूज चैनल में हाल ही में आयोजित डिबेट के दौरान बीजेपी की प्रवक्ता नुपुर शर्मा ने हजरत मोहम्मद पैगंबर के खिलाफ बेहद अभद्र टिप्पणी कर समस्त मुस्लिम समाज की भावनाओं को आहत किया था। जिसके परिणाम स्वरूप न सिर्फ देश भर के मुस्लिम बल्कि दुनिया भर के ज्यादातर मुस्लिम देश भी इस घटना पर कड़ी आपत्ति जता रहे हैं। इस प्रकरण में भारत सरकार से खफा ओआईसी यानी मुस्लिम देशों के इस्लामिक सहयोग संगठन ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत देश में मुस्लिम समाज और इस्लाम धर्म के खिलाफ उपज रही जहरीली मानसिकता पर रोक लगाने के लिए आवाज उठाई है। बीजेपी प्रवक्ता नुपुर शर्मा के बेतुके और अपमानजनक वक्तव्य के बाद देश में कुछ जगह पर हिंसा की भी खबरें सामने आई है। ऐसे में नुपुर शर्मा के बयान के विरोध में 10 जून शुक्रवार को भारत बंद का ऐलान किया गया है, जिसको यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में मिला जुला प्रतिसाद मिला। ज्यादातर मुस्लिम इलाकों से सटे बाजार जैसे आर्नी नाका आदि सहित मार्केट लाइन में मुस्लिम व्यावसायिकों की दुकानें विशेष रूप से बंद नजर आई। बहरहाल देश में यूं तो बेरोजगारी, महंगाई जैसे कई मसले हैं, कई समस्याएं हैं जिससे जनता जूझ रही है, लेकिन राजनीतिक पार्टी के प्रवक्ता जनता से जुड़ी समस्याओं के बारे में बोलने के बजाय जनता की भावनाओं को आहत कर हिंदू मुस्लिम फसाद के लिए जरूरी वातावरण का निर्माण करते नजर आ रहे हैं, ताकि देश की जनता का ध्यान बुनियादी मुद्दों से हट जाए और सत्ताभिलाषी राजनीतिक पार्टियों की दुकानें चलती रहे। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।